बहुत ही सुंदर कहानी है, never postpone your happiness. अपनी खुशी को कभी भी स्थगित मत कीजिए। हम सब के जीवन से जुड़ी हुई कहानी है, तो ज़रूर इसमें से कुछ ना कुछ हमें सीखने को मिलेगा। चलिए इसको पढ़ते हैं। You must have heard about Alexander the Great, the so called great. आपने ज़रूर सुन रखा होगा या सुना होगा Alexander के बारे में, यानी सिकंदर महान के बारे में, द ग्रेट महान, सिकंदर महान के बारे में। सारी दुनिया, सो कॉल्ड क्या होता है, तथाकथित, सारी दुनिया उसको द ग्रेट कहती थी, यानी आ, महान बताती थी, क्योंकि वो विश्व विजेता बनने के लिए निकला था और उसने लगभग सारे विश्व के ऊपर जो है कब्जा कर ही लिया था। सो कॉल्ड यानी तथाकथित, यानी लोग जिस जिसको जो है किसी खास तरीके से कह करके पुकारते हैं, इसलिए इसको कहा गया है तथाकथित, यानी लोगों के द्वारा जैसा कहा जाता है। क्या? The great. हालांकि वो खुद को भी महान समझता ही था और इसलिए लोग जो है उसको द ग्रेट के नाम से कहते हैं, Alexander द ग्रेट, इस नाम से वो जाना जाता है, सिकंदर महान। हालांकि आप सभी को पता है कि कोई बहुत महान व्यक्ति तो वो नहीं था, लेकिन उसके जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो इस कहानी में देखते हैं क्या होता है आगे। He wanted to conquer the whole world. वह सारी दुनिया को जीतना चाहता था, विश्व विजयी बनना चाहता था। He was on his journey. वह अपनी यात्रा के ऊपर था, <clears throat> निकला हुआ था। He came to know that the Greek philosopher Diogenes was near him. तो उसको पता चला कि ग्रीक के यानी यूनान के जो एक फिलोसोफर थे, दार्शनिक थे, जिनका नाम Diogenes था। तो Diogenes नाम के जो ग्रीक फिलोसोफर थे, दार्शनिक थे, वो समीप ही थे, यानी जहाँ वो सिकंदर था, Alexander था, उसके पास में ही कहीं Diogenes भी था। He went to see him with his man. वह अपने आदमियों को साथ लेकर के उनसे मिलने गया। सी का मतलब होता है देखना या मिलना। वह उनको देखने यानी कि मिलने के लिए गया। सी यानी मिलना, विजिट करना, उनके पास मिलने के लिए गया। He was lying on the bank of a river enjoying a sun bath. वह सूर्य की धूप का आनंद ले रहे थे एक नदी के किनारे पड़े हुए या लेटे हुए। बैंक यानी किनारा, ऑफ अ रिवर नदी का, नदी के किनारे आराम से पड़े हुए सूर्य की धूप का मजा ले, ले रहे थे वो। And was very much relaxed and peaceful. और वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड थे, आरामदेह स्थिति में थे, एंड पीसफुल और शांत थे मानसिक रूप से। But was looking like a beggar, लेकिन फिजिकली वो जो है एक बैगर की तरह से दिखाई पड़ रहे थे।
एक भिखारी के जैसे वो नजर आ रहे थे। One of the man of Alexander told Diogenes, Alexander के किसी आदमी ने Diogenes से कहा दैट कि Alexander the great himself had come to see him, कि सिकंदर महान हिमसेल्फ स्वयं हैड कम आए आए थे, यानी वहाँ आए हुए थे, टू सी हिम, उससे मिलने के लिए। And he was very much impressed with Diogenes, और वो Diogenes से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। तो किसी सिकंदर के व्यक्ति ने, जो उसका नौकर था, उसने Diogenes से कहा कि सिकंदर महान स्वयं आए हैं आपसे मिलने के लिए और वो आपसे प्रभावित हैं। Diogenes was offered to beg for anything, Diogenes को ये पेशकश की गई कि टू बेग फॉर एनीथिंग, किसी भी चीज़ को मांगने की पेशकश की गई। बट ही लाफ्ड, लेकिन वो हंस पड़े, एंड डिनाइड द ऑफर, उन्होंने इस ऑफर को, इस पेशकश को इनकार कर दिया, रिफ्यूज़ कर दिया, डिनाई कर दिया, मना कर दिया। सेइंग दैट, ये कहते हुए, ही हैड एवरीथिंग, कि उनके पास तो पहले से सब कुछ था, एंड वांटेड नथिंग, और वो कुछ भी नहीं चाहते थे, as he was already contented with his life, क्योंकि वो अपने जीवन से पहले से ही पूर्ण रूप से संतुष्ट थे, कंटेंटेड थे यानी संतुष्ट थे। Instead he himself could give something to Alexander, instead और बजाय इसके कि वो लें कुछ Alexander से, इसकी बजाय, इंस्टेड यानी इसकी बजाय, ही हिमसेल्फ वो स्वयं कुड गिव समथिंग, कुछ दे सकते थे, टू Alexander, Alexander को, द ग्रेट एम्परर, वो जो महान सम्राट था Alexander द ग्रेट एम्परर, उसको वो कुछ दे सकते थे अपनी तरफ से, बजाय कि उससे कुछ लेने के, यानी इतने ज़्यादा वो संतुष्ट अवस्था में थे। Alexander वो shock to hear that, जो सिकंदर था वो इस बात को सुनकर के शौक रह गया, सदमे में पहुंच गया, हैरान रह गया, एकदम से झटका लगा उसको कि ये क्या कह रहा है, ये भिखारी, ये मुझसे कुछ लेने की बजाय मुझे कुछ देगा, क्या है इसके पास ऐसा देने को। He had never seen such a man who wanted nothing, उसने कभी भी कोई ऐसा आदमी नहीं देखा था जो कुछ भी नहीं चाहता था। वो खुद बहुत कुछ चाहता था, पूरी दुनिया को जीतना चाहता था, तो उसने दुनिया में आज तक एक भी आदमी ऐसा नहीं देखा था जो कुछ भी ना चाहता हो। He thought he had everything and still wanted to conquer the world, और उसको ये लगता था, या उसने ऐसा सोचा कि उसके खुद के पास सब कुछ था, यानी सारी सुख सुविधाएं, इतना रुपया पैसा सब कुछ था, and still wanted to conquer the world, और वो अभी भी सारी दुनिया को जीतना चाहता था। यानी उसकी, उसका जो मन था वो अभी भी संतुष्ट नहीं था, वो अभी भी पूरी दुनिया को जीत लेना चाहता था, और ज़्यादा वो जो है धरती को जीत लेना चाहता था, रुपया पैसा जो है और ज़्यादा इकट्ठा कर लेना चाहता था और सबके ऊपर राज करना चाहता था। And this man had nothing, और इस आदमी के पास कुछ भी नहीं था, एक फुट्टी कौड़ी तक नहीं थी। इतना गरीब, एक इतना दरिद्र, इतना एक भिखारी जैसा दिखने वाला आदमी, एंड वो still happy with his life and wanted nothing, और वो अभी भी फिर भी, एंड वो स्टिल और फिर भी हैप्पी, खुश था, विद हिज लाइफ, अपने जीवन से वो भिखारी, एंड वांटेड नथिंग, और वो कुछ भी नहीं चाहता था। He felt so much inferior in front of that beggar, उसने जो है अपने आप को इन्फीरियर, घटिया महसूस किया। फेल्ट यानी महसूस किया, सो मच इतना ज़्यादा, इन्फीरियर यानी तुच्छ या घटिया या निचले दर्जे का। In front of that beggar, in front of यानी के सामने, दैट बेगर उस भिखारी, उस भिखारी के सामने उसने अपने आप को कितना इन्फीरियर महसूस किया। सारी दुनिया के सामने वो सुपीरियर बनना चाहता था और उसके लिए उसने कितना कुछ किया था, कितने हमले किए थे, कितने राजाओं के ऊपर उसने आक्रमण करके उनको हड़पा था, उनकी ज़मीन के ऊपर राज किया था और सारी दुनिया को जीतना चाहता था वो, और सब सबसे ज़्यादा अपने आप को महान समझता था, सुपीरियर समझता था। लेकिन उस छोटे से भिखारी के सामने वो कितना ज़्यादा इन्फीरियर महसूस कर रहा था, ऐसा उसको लगने लगा। Diogenes jokingly asked him to move aside as he was preventing the sun rays if he, if he was really interested in giving him something. तो Diogenes ने मजाक मजाक में जोकिंगली उससे पूछा कि यदि वो वास्तव में ही इंटरेस्टेड था उसको कुछ देने में, तो उसने उसको कहा कि भी साइड हट जा, तू जो है ना धूप को भी आने से रोक रहा है, मुझे कुछ चाहिए तो है नहीं तेरे से, तेरे को कुछ लेना है मेरे से तो ले ले, और फालतू में जो है ना ये धूप को और तू रोक रोके हुए खड़ा है, जरा साइड हट जा, यही सबसे बढ़िया जो है ना दान होगा तेरी तरफ से मेरे लिए। तो उसने उसको जो है साइड हटने के लिए कहा, टू मूव साइड, साइड यानी एक तरफ, एक तरफ हट जाने के लिए कहा, as he was preventing the sun rays, क्योंकि वो सनरेज को रोक रहा था, प्रिवेंट कर रहा था, प्रिवेंट यानी रोकना। If he was really interested in giving something, यदि वो उसको वास्तव में कुछ देना चाहता था तो बस इतनी कृपा कर दे, इतना हाथ जोड़ के उसको कहता है कि भी साइड हट जा, धूप को मत रोक, मुझे धूप का मजा लेने दे। Alexander asked him how he could live so happily without having anything. Alexander ने उससे पूछा कि how he could live, वो कैसे जी सकता था सो हैप्पीली, इतना खुश होकर के, विदाउट हैविंग एनीथिंग, बिना कुछ भी अपने पास रखे, कुछ था ही नहीं उसके पास, नंग धड़ंग ऐसे ही पड़ा हुआ था और धूप का मजा ले रहा था, फूटी कोड़ी नहीं थी उसके पास, और फिर भी इतना संतुष्ट था, इतना खुश था। तो Alexander उसे पूछता है कि भी आखिर क्या बात है, इतना खुश कोई भला हो कैसे सकता है जिसके पास कुछ भी नहीं है, वो इतना खुश है कैसे? I also want to live like you. वो उससे क्या कहता है कि मैं भी तुम्हारे जैसे जीना चाहता हूँ। He said to Diogenes, उसने Diogenes से कहा। Diogenes रिप्लाई, Diogenes ने उत्तर दिया, प्रति उत्तर दिया, व्हाट्स द प्रॉब्लम देन, फिर समस्या क्या है? लीव एवरीथिंग, सब कुछ छोड़ डालो। Order your man to return saying that you have completed your journey. अपने आदमियों को यह आदेश दे दो ये कहते हुए कि वापस लौट जाओ कि तुमने जो है सब कुछ जी पा लिया है जो भी तुम्हें पाना था और तुम्हारी यात्रा पूर्ण हो गई है। तो अपने आदमियों को इस तरह का आदेश देते हुए जो है मेरे साथ रहने लग जाओ और मेरे जैसा जीवन जियो, फिर समस्या क्या है?
एंड स्टे विद मी, और मेरे साथ रहो, लिविंग अ रिलैक्स्ड लाइफ, एक आरामपूर्ण जीवन को जीते हुए। मेरे साथ ही रुक जाओ और अपने आदमियों को वापस जाने के लिए बोल दो, कह दो उनसे कि मेरी यात्रा पूर्ण हो गई है। Alexander सेड, Alexander ने कहा, I will live a relaxed life like you but not now. Alexander ने Diogenes से कहा, I will live a relaxed life like you, मैं तुम्हारे जैसा जो है आरामपूर्ण जीवन जीऊंगा, बट नॉट नाउ, लेकिन अभी नहीं, अभी तो पूरी दुनिया जीतनी बाकी है। Let me finish my journey first, पहले मुझे जो है मेरी यात्रा तो पूर्ण कर लेने दो। आफ्टर कॉन्करिंग द वर्ल्ड, एक बार दुनिया को जीत लूँ बस, पूरी दुनिया को जीतने के बाद, कॉन्कर क्या होता है? जीतना, विजय प्राप्त करना। पूरी दुनिया को जीतने के बाद I will definitely live a relaxed life just like you, मैं बिल्कुल तुम्हारी तरह एक संतुष्ट जीवन, एक आरामपूर्ण जीवन जीऊंगा, डेफिनेटली पक्का जीऊंगा, तुम्हारी तरह ही जीऊंगा, बिल्कुल तुम्हारी तरह एक संतुष्ट जीवन जीऊंगा, लेकिन सारी दुनिया को जीत लूँ बस पहले, उसके बाद आराम करूंगा, फिर मेरा सारा काम पूर्ण हो जाएगा, उसके बाद तो बस आराम ही आराम है। बस एक बार दुनिया जीत लूँ, उसके बाद तो बस ज़िंदगी में आराम ही आराम है, आराम ही आराम है, फिर तुम्हारी जैसा जीऊँगा, बल्कि तुमसे भी अच्छा जीवन जीऊँगा, मेरे पास तो सब कुछ होगा, फिर मुझे कोई टेंशन नहीं, कोई चिंता नहीं, फिर मैं तुम्हारी तरह ही जीऊँगा, तुमसे भी ज़्यादा अच्छा जी करके दिखाऊंगा मैं। Diogenes आस्क्ड हिम, Diogenes ने उसे पूछा, What was the need of putting the condition of first conquering the world to be happy, and warned him that he would die in the process of conquering the world and such a day would never come. कितने महान शब्द हैं। Diogenes आस्क्ड हिम, Diogenes ने उससे कहा या पूछा कि what was the need of putting the condition, ये शर्त लगाने की जरूरत क्या है कि पहले दुनिया जीतूं, वो first conquering the world to be to be happy, खुश होने के लिए, संतुष्ट होने के लिए, एक अच्छा जीवन जीने के लिए ये कंडीशन क्यों लगाते हो पहले कि पहले दुनिया जीत लूं उसके बाद एक आरामपूर्ण जिंदगी व्यतीत करूंगा। और साथ में उसने उसको वार्निंग भी दे डाली, एंड वार्न हिम, और उसको चेतावनी दी that he would die in the process of conquering the world, कि दुनिया को जीतने के चक्कर में उसके प्रोसेस में ही, रास्ते में ही वो जो है ना मर जाएगा। And such a day would never come, और ऐसा दिन कभी नहीं आने वाला कि वो पहले दुनिया को जीत ले और उसके बाद आराम करे, उससे पहले ही उसकी ज़िंदगी पूरी हो जाएगी। छोटी सी ज़िंदगी है और वो जो है पहले ही पूर्ण हो जाएगी उसके दुनिया को जीतने के चक्कर में। एंड दैट रियली हैपन्ड, और ऐसा वास्तव में हुआ भी। Alexander died on the way when he had conquered almost the whole world. जब Alexander ने लगभग पूरी दुनिया को जीत लिया था तो वो रास्ते में ही मारा गया, मर गया। What was the use of such a victory by living miserably the whole of his life, losing all the possibilities of happiness and being alive?
What was the use of such a victory, ऐसी जीत का, ऐसी विक्ट्री यानी विजय या जीत, ऐसी विक्ट्री का, ऐसी विजय का, ऐसी जीत का भला क्या फ़ायदा। By living miserably the whole of his life, पूरी ज़िंदगी दुखपूर्ण तरीके से बिता करके, मिजरेबल, मिजरेबली यानी कि दुखपूर्ण या कष्टमयी तरीके से जीते हुए सारी ज़िंदगी बिता करके ऐसी विजय को पाने का भला क्या फ़ायदा। Losing all the possibilities of happiness and being alive, सारी की सारी जो जीवन की खुश होने की संभावना है और जीवित होने की जो संभावना है, अपने आप को जिंदा महसूस करने की जो संभावना है और खुश होने की जो संभावना है, उसको लुटा करके, उसको खो करके और सारी दुनिया को जीत जीत करके और उस चक्कर में अपने जीवन को दुखमयी बना करके बाद में खुशी की आशा रखना भला उसका क्या फ़ायदा है। Who was the real emperor, असली सम्राट आखिर कौन था? And who was the real beggar, और असली भिखारी कौन था? क्या Diogenes भिखारी था? असली सम्राट तो असल में Diogenes ही था, और जो रियल एम्परर था वो कौन था? तो ये आप जो है ना स्वयं निर्णय कर सकते हैं, you can decide for yourself कि असली भिखारी कौन था। आप खुद निर्णय कीजिए। क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि असली भिखारी तो वो Alexander था और असली एम्परर वो भिखारी Diogenes था, जिसके पास कुछ भी नहीं था और फिर भी वो संतुष्ट था, और असली भिखारी वो Alexander the great था, जिसके पास सब कुछ था लेकिन फिर भी उसका मन संतुष्ट नहीं था। वो और ज़्यादा पाना चाहता था, जो उसने पाया था उसमें वो संतुष्ट नहीं था, वो और ज़्यादा पाने की इच्छा रखता था, और ये इच्छा ही उसके दुखों का सबसे बड़ा कारण थी। तो जब, जब तक हमारे अंदर डिज़ायर बाकी है, जब तक हमारे अंदर डिज़ायर बाकी है, कोई भी इच्छा बाकी है, जब तक हम कुछ और पा लेना चाहते हैं, तब तक हम भिखारी हैं। और भले ही हमारे पास कुछ भी ना हो, लेकिन हम हमारे जीवन से संतुष्ट हैं, हम कुछ और पाने की इच्छा अब नहीं रखते हैं, तो हम राजा हैं, सम्राट हैं। तो ये कहानी आपको कैसी लगी? इस कहानी के बारे में आपका क्या कहना है, किस तरह के विचार हैं, क्या रियल लाइफ में भी इस कहानी को हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, इस पर आपका क्या कहना है, ज़रूर कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।